नमस्कार। आइए कुछ बात करें, कुछ सोचें और समझें। Let's come discuss, think and learn something. इस चीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज का जो हमारा विषय है, जो बहुत इंपॉर्टेंट विषय है, अक्सर लोग पूछते हैं, उसका नाम है आत्मविश्वास कैसे बढ़ाएं। इस बारे में हम लोग कुछ बात करेंगे और कुछ सीखेंगे। क्या आपने कभी सोचा है कि आपका और हम सभी का जो माइंड बॉडी इंटेलेक्ट सिस्टम है वो बहुत पावरफुल है, बहुत इंटेलिजेंस है, उसमें सब कुछ अपने आप करने की क्षमता है। लेकिन हम लोग अक्सर ये सोचते हैं कि हमारे पास क्या नहीं है और जो हमारे पास में है उसे हम एग्जैक्टली समझ नहीं पाते हैं। अक्सर हम लोग बड़े होते हैं बचपन में यह सोचते हुए कि हमारे पास में ये नहीं है, हमें उसको पाना है, हमें वो करना है, माने हर चीज़ें हमारे मन में ये रहती है कि वो शायद हमारे पास में नहीं है। लेकिन इस दौड़ में आपको ये पता नहीं चल पाता है कि हमारे पास में क्या है। लेकिन self confidence इस चीज़ से बहुत जुड़ा हुआ रहता है कि जिस दिन आप समझेंगे आपके पास क्या है तो self confidence थोड़ा थोड़ा बढ़ना चालू हो जाता है। बाहर की चीज़ें तो आप काफ़ी कुछ पा लेंगे समय के साथ में, लेकिन self confidence को बढ़ाने के लिए जब बढ़ जाता है तब बाहर की चीज़ों को पाना भी कुछ आसान हो जाता है। कुछ उदाहरण के द्वारा हम लोग समझेंगे। एकदम छोटे बचपन की चीज़ें, जब हम लोग काफ़ी यंग रहते हैं तब की बातों को। पहला उदाहरण देखिए, कभी आपने देखा है, कभी जब बरसात के दिनों में छोटे शहरों में नालियां सब पानी से भर जाती थी, तो हमारे काफ़ी मित्र लोग छोटे से पेपर बोट बना के लाते थे, कागज़ की नाव, और उसे डाल देते थे। मुझे अभी भी याद है वो चीज़, वो सीन। बहुत सारे बच्चों की नावें उस पानी में जाती थी, कुछ नावें आगे जाके डूब जाती थी, कुछ थोड़ी और दूर तक जाती थी, और ये सिलसिला चलता रहता था। लेकिन कुछ, कुछ फ्रेंड्स ऐसे थे जिनकी नाव काफ़ी दूर तक चली जाती थी। तो मुझे कुछ हल्का सा ये भी याद आता है कि वो बच्चे जो नाव को आगे तक ले जाने के लिए लगातार कोशिश करते रहते थे, कोई बंदा छोटा सा एक कंकड़ डाल देता था उसमें, उसको बैलेंस कर देता था, क्योंकि कुछ नाव डूब जाती थी लेफ्ट में, राइट में या जो भी है।
लेकिन काफ़ी एक्सपेरिमेंट करने के बाद में वो अपने आप चल पड़ता है और काफ़ी दूर तक चले जाता था, तो हम लोग को काफ़ी खुशी होती थी। उस समय तो वो चीज़ समझ नहीं आई, लेकिन आज जाके जब हम लोग सॉफ्ट स्किल डेवलपमेंट के बारे में बात करते हैं, अपने स्किल डेवलपमेंट के बारे में बात करते हैं, तब मुझे लगता है कि प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल, वो बच्चा जो एक्सपेरिमेंट करता है एक्चुअली वो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल ही है। उसे एक आइडिया है कि मैं अगर इस नाव को यहाँ छोड़ूँगा तो यहाँ तक जाएगा, उसके बाद वो डूब जाता है, उसे वो बचाने की से कोशिश करता है, कुछ उदाहरण लेता है, कुछ ट्राई करता है, कुछ एफर्ट लगाता है। तो इस प्रकार से यदि आप देखेंगे प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल, नेगोशिएशन करना, उसको ऑप्टिमाइज करना, एक सोल्यूशन खोज के लेके आना, उसको success की तरफ लेके जाना, ये छोटे से बच्चे में अपने आप होता रहता है। उसे मालूम नहीं रहता ये सब चीज़ें जो बाद में चल के वो पढ़ता है या पढ़ाई करता है। तो हम लोग बाद में चल के जो भी पढ़ाई करते हैं, जो भी जानने की कोशिश करते हैं, एक्चुअली उन सब की बेसिक चीज़ आपके अंदर में ऑलरेडी रहती है, लेकिन हम उसे जानते नहीं तो हम उसको बढ़ा नहीं पाते हैं। ये एक पहला उदाहरण मैंने आपको बताया। दूसरा और एक इंटरेस्टिंग उदाहरण मैं आपको बताता हूँ, शायद कुछ लोगों ने एक्सपेरिमेंट भी किया होगा। जब हम लोग ड्राइविंग सीखने जाते हैं, फोर व्हीलर ड्राइविंग स्पेशली, या टू व्हीलर्स में भी हो सकता है, फोर व्हीलर ड्राइविंग में जब हम जाते हैं सीखने के लिए, तो पहला दिन जब ट्रेनर आपको सिखाने के लिए आता है तो आप सोचिए कितना, कितनी सारी बातें वो हमें बताता है कि लेफ्ट में नहीं, नहीं देखना है, मिरर को देखना है, साइड में, राइट साइड में देखना है, मिरर को कैसे एडजस्ट करना है, पैर में क्लच कहाँ पर रखना है, ब्रेक कहाँ पर दबाना है, गियर कहाँ से चेंज करना है, हॉर्न का बटन क्या है, पता नहीं बहुत सारी चीज़ें वो हमें बताता है। फिर हमारे बाजू में बैठता है और फिर हमारी ड्राइविंग की प्रैक्टिस चालू होती है। पहले दो तीन दिन यदि आप याद करेंगे तो जब हमारा पैर एक्सीलेटर को देखने ही आता है तो हमें सामने क्या हो रहा है कुछ समझ नहीं आता, हम देख नहीं पाते हैं। फिर वो रोकता है हमारे, तुम यहाँ मत, ऐसे मत चलाओ, किसी को लग जाएगा। फिर जब हम सामने जाते हैं, कोई आ रहा होता है तो ब्रेक लगाना है, हम उसको भूल जाते हैं या डिले कर देते हैं। इस प्रकार से ये कहानी चलते रहती है, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, पाँच दिन, दस दिन, ऐसे चलता है। फिर धीरे धीरे करीब महीने भर के बाद में आप में confidence आता है और धीरे धीरे फिर आपको लगता है नहीं अब तो मुझे, फिर कोई बीच में कोई हॉर्न बजाता है तो आपको मालूम है डिस्ट्रैक्शन होता है, तो माइंड आपका एग्जैक्टली काम करने लगता है। तो आप यदि देखेंगे तो करीब करीब महीने, दो महीने, तीन महीने के बाद में आप गाड़ी चलाने के लिए काफ़ी अच्छे, अच्छे से गाड़ी चलाने लगते हैं। और कुछ सालों के बाद यदि आप समझेंगे, अपने पुराने समय को याद करेंगे, तो आप सोचिए आज के दिन में आप गाड़ी चलाने के लिए क्या करते हैं। मेरे ख्याल से हाथ में चाबी आती है और आप गाड़ी के अंदर बैठ जाते हैं और गाड़ी चल पड़ती है। इतनी सारी एक्टिविटी जो हम लोग शुरू में सीखते हैं, बाद में आप देखिए वो कितना अपने आप होने लगता है, ऑटोमेटिक मोड में आ जाता है वो। लेकिन एक समय था जब आप सब कुछ सीख रहे थे और जब आपने सीख लिया तो कितना कुछ चेंज हो जाता है। तो यही फ़ायदा है, जब हम कोई चीज़ के ऊपर लगातार अभ्यास करते हैं, उस पर ट्रेनिंग करते हैं, उस पर लगातार कोशिश करते हैं, तो आप देखिए कितनी डिफ़िकल्ट चीज़ कितनी आसान हो जाती है और इतनी आसान हो जाती है कि मुझे नहीं लगता है कि गाड़ी चलाते टाइम कोई व्यक्ति वो सब चीज़ें सोचता है जो वो पहले दिन सोच रहा था। बहुत आसानी से गाड़ी चलाते हुए आगे चले जाता है। तो मन बहुत ताकतवर है, वो सब कुछ देखता है, सीखता है, अभ्यास करता है और आगे बढ़ता है, और सब, सब चीज़ें अपने आप होते रहती हैं। जब तक हम अपने इस ताकत को नहीं समझेंगे कि हमें उस, हम सभी लोगों में एक अंदर में एक कैपेसिटी अवेलेबल है, क्षमता अवेलेबल है, तब तक हमें बाहर की चीज़ों को पाना भी थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। तो आज हम यही समाप्त करते हैं। नेक्स्ट टाइम फिर हम ऐसे कुछ शब्दों, ऐसे कुछ विषयों पर डिस्कस करेंगे जिससे कि आपका self confidence में इम्प्रूव होगा। थैंक यू, नमस्कार।